हेलो स्टूडेंट्स, आज का जो टाइटल है वो हमारे पास है cytoplasm, which is the sub organs of our body cells. जो सेल प्रेजेंट होती है आ, किसी भी लिविंग क्रिएचर में, उसके डिफरेंट पार्ट्स होते हैं और उनमें सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट साइटोप्लाज्म होता है, एक jelly like substance present between the cell membrane and the nucleus. अब एक बार यहाँ पे समझ लेते हैं कि सेल मेम्ब्रेन होती क्या है। एक आउटर लेयर होती है सेल के चारों तरफ जो उसे बाकी एनवायरनमेंट से अलग करती है, यानी बाकी सेल से या बाकी एनवायरनमेंट से जो उन्हें अलग करती है उसे सेल मेम्ब्रेन कहा जाता है। एंड Nucleus, सेल्स के बीच में एक डेंस स्ट्रक्चर होता है जिसमें डिफरेंट मैकेनिज्म ऑपरेशन जो सेल में प्रेजेंट होते हैं वो ऑपरेट किए जाते हैं जहाँ से, उसे Nucleus कहा जाता है। वेरियस अदर कंपोनेंट्स और organelles of cell are present in the cytoplasm. और डिफरेंट जो ऑर्गेनेलीज होते हैं, सब ऑर्गन जिनको हमने कह, कहा है, छोटे ऑर्गन्स, वो इसी लिक्विड में प्रेजेंट होते हैं, इसी साइटोप्लाज्म में प्रेजेंट होते हैं। These are mitochondria, Golgi bodies, ribosomes, etc. और ये हमारे पास होते हैं माइटोकॉन्ड्रिया, गोल्गी बॉडी जो होती है, राइबोसोम्स कुछ होते हैं। ये सभी हम डिटेल में इनके बारे में नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। फिलहाल के लिए जो दिया गया है वो पढ़ेंगे सिर्फ। Nucleus, अब हम Nucleus के बारे में बात करते हैं। It is an important component of living cell. ये किसी भी लिविंग सेल का एक इम्पोर्टेंट कंपोनेंट होता है जिसे हम Nucleus कहते हैं। अभी अभी हमने बताया कि सेल के अंदर जितने भी ऑपरेशन होते हैं उनको ऑपरेट किया जाता है एक रीजन से, एक सेंटर से, जिसे हम Nucleus कहते हैं, और ये इम्पोर्टेंट कंपोनेंट कहलाता है सेल का। It is generally spherical and located in the centre of cell. ये ज़्यादातर सफेरिकल होता है, यानी सफियर के जैसा होता है, बॉल शेप होता है, और ये सेंटर में प्रेजेंट होता है सेल के। It be stained and seen easily with the help of a microscope. इसे हम बड़ी आसानी से सिंपल माइक्रोस्कोप की हेल्प से भी देख सकते हैं अगर हम अच्छे से सैंपल तैयार करें तो। Nucleus is separated from cytoplasm by a membrane called the nuclear membrane. Cytoplasm यानी सेल के अंदर जो लिक्विड प्रेजेंट होता है, जेली टाइप सब्सटेंस, उसे और Nucleus को अलग करने वाली एक लेयर होती है जिसे न्यूक्लियर मेम्ब्रेन कहा जाता है। This membrane is also porous and allow the movement of particle material between the cytoplasm and the inside of nucleus.
ये न्यूक्लियर मेम्ब्रेन पोरस होती है, यानी इसमें छोटे-छोटे पोर होते हैं जो डिफरेंट टाइप के मटेरियल्स को मूव करने में हेल्प करते हैं। Nucleus से साइटोप्लाज्म में बाहर अगर आना है मटेरियल को तो इन पोर्स की हेल्प से आएगा, और मटेरियल को अगर अंदर जाना है तो भी इन्हीं पोर्स की हेल्प से वो अंदर जाएगा। With a microscope of higher magnification, we can see a smaller spherical body in the nucleus. It is called the nucleolus. अगर हम अच्छे माइक्रोस्कोप का यूज करते हैं तो Nucleus के अंदर एक और छोटी सी बॉडी हमें मिल जाएगी, स्फेरिकल बॉडी, और जिसे हम कहते हैं nucleolus. In addition, nucleus contain thread like structure called chromosomes. यहाँ पर आप ध्यान देंगे कि हमने शुरुआत की थी सेल्स के ऑर्गन से, अब हम स्टार्ट कर रहे हैं, जो मतलब पढ़ रहे हैं वो Nucleus के पार्ट हैं। मतलब है तो ये सेल के अंदर ही, लेकिन इनकी जो पोजीशन है वो Nucleus के अंदर है। थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर भी होते हैं जिन्हें हम क्रोमोसोम्स कहते हैं, और इसमें जीन्स होते हैं। जीन्स का मतलब होता है आनुवांशिक गुण, जो एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में जाते हैं। एग्जाम्पल के लिए अगर हम समझें तो हम बड़ी आसानी से बता सकते हैं आनुवांशिक गुण क्या होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, हमारे पेरेंट्स की हाइट और हमारी हाइट हो सकता है मैच करे, किसी न किसी पेरेंट के साथ मैच करती होती है। या तो आपके जो फीमेल पेरेंट है यानी माँ है या आपके पिता हैं, उनसे आपकी हाइट मैच हो सकती है। कलर हो सकता है मैच, आपके बालों का जो डिज़ाइन है वो हो सकता है, या आँखों का जो कलर होता है वो हो सकता है। तो ये आनुवांशिक गुण होते हैं जो एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में मूव करते हैं, और इनका जो ट्रांसफ़र करता है यही क्रोमोसोम्स करते हैं। Okay, chromosome can be seen only when the cell divides. Chromosome को सब तभी देखा जा सकता है जब सेल्स डिवाइड होते हैं, यानी एक से दो सेल बनते हैं, अदरवाइज ये दिखाई नहीं देंगे। Nucleus in addition to its role in inheritance act as control center of activities of the cell. Inheritance के अलावा Nucleus का काम होता है सेल्स के डिफरेंट मैकेनिज्म को, डिफरेंट प्रोसेस को कंट्रोल करना। डिफरेंट जो एक्टिविटी सेल के अंदर होती है उनको कंट्रोल करने का काम Nucleus का होता है। The entire content of living cell is known as protoplasm. और जो ये फ्लूइड होता है वो हम अगर मिक्स कर दें, Nucleus के अंदर जो फ्लूइड होता है प्लस जो Nucleus के बाहर जो फ्लूइड होता है, तो ये टोटल फ्लूइड कहलाता है protoplasm. It include the cytoplasm and the nucleus. इसमें दोनों आ जाते हैं, Nucleus के अंदर का लिक्विड भी जिसे हम न्यूक्लियोप्लाज्म कहते हैं, और Nucleus के बाहर का भी जिसे हम साइटोप्लाज्म कहते हैं। दोनों मिक्स होकर के क्या बनते हैं, प्रोटोप्लाज्म बनते हैं।
और प्रोटोप्लाज्म को हम लिविंग सब्सटेंस कहते हैं सेल का, क्योंकि लिविंग जो एक्टिविटी होती है सेल के अंदर वो सारी इसी की हेल्प से होती हैं। Nucleus एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है जिसकी हेल्प से हम सेल को पुराने टाइप की सेल या नए टाइप की सेल में डिफाइन कर सकते हैं। जो पुराने टाइप की सेल होती हैं, यानी जिनको प्रिमिटिव कह सकते हैं या प्रोकैरियोटिक कह सकते हैं, उनमें Nucleus वेल डिफाइंड नहीं होता, यानी इसका डिजाइन ऐसा नहीं होता जो अभी अभी हमने पढ़ा है। लेकिन प्रोकैरियोटिक जो सेल होती हैं वो इसी बेस पर डिफाइन की जा सकती है कि इनमें Nucleus स्टेबल नहीं होता। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वो सभी काम नहीं कर सकती, वो वो सारे काम वो बगैर Nucleus के भी कर सकती हैं। और जिनमें अच्छे से Nucleus जो है डिफाइन होता है उसे हम यूकैरियोटिक सेल कहते हैं। इनमें जो Nucleus है वो वेल डिफाइन होता है, एक्चुअली उसे देखा जा सकता है, ऑब्जर्व किया जा सकता है। तो ये जो छोटी-छोटी डेफिनेशन आपने याद रखनी है। इसके अलावा जो सेल्स होती हैं उनमें कहीं-कहीं पर खाली स्पेस होते हैं। जैसे अगर हम आ, साबुन की, साबुन के जो पानी है उसकी बात करें तो जगह-जगह पर आपने नोटिस किया होगा बुलबुले बन जाते हैं, वो खाली जगह होती है, मतलब स्पेस होता है उसमें। ऐसे ही सेल के अंदर भी ब्लैंक लुकिंग स्ट्रक्चर होते हैं जिन्हें वैक्यूल्स कहा जाता है। और ये डिफरेंट एनिमल सेल हो चाहे आ, चाहे वो प्लांट सेल हो, दोनों में प्रेजेंट होते हैं। प्लांट सेल में ये जो अमाउंट है ये ज़्यादा होती है, मतलब स्पेस ज़्यादा होता है, एनिमल सेल में ये स्मॉल होते हैं। और इसके अलावा जो अगर हम प्लांट सेल की बात करते हैं तो प्लांट सेल में एक इम्पोर्टेंट चीज़ होती है जो किसमें नहीं होती, जो लिविंग सेल में नहीं होती, एनिमल सेल में नहीं होती। पहली बात सेल वॉल। सेल वॉल वो एक लेयर है, एक्स्ट्रा लेयर है। हमने अभी भी पढ़ा था सेल मेम्ब्रेन, आउटर लेयर जो दूसरी सेल से एक सेल को अलग करती हैं। ये सिर्फ एनिमल सेल में हो गई, ठीक है। तो इसके अलावा भी प्लांट सेल में एक और बाउंड्री होती है जिसे हम क्या कहते हैं, सेल वॉल कहते हैं। ये टफ होती है, मतलब पेड़ पौधों में जो टफनेस होती है, जो स्ट्रेंथ होती है, वो इसी सेल वॉल की वजह से होती है। और जो पेड़ के पत्ते होते हैं, डिफरेंट जो सेल्स होती हैं पेड़ के, वो हरे कलर की इसलिए दिखाई देती है क्योंकि उनमें एक और पोर्शन होता है जिसे हम प्लास्टिड कहते हैं। ये अलग-अलग कलर के होते हैं और कुछ हो सकते हैं ग्रीन कलर के हों और कुछ अलग कलर के। जो ग्रीन कलर वाले होते हैं उन्हें क्लोरोफिल कहा जाता है। अगर हम कंपैरिजन करें प्लांट सेल का और एनिमल सेल का, तो कंपैरिजन देखिए किस तरह से होगा।
अगर हम कंपैरिजन करते हैं तो कुछ फीचर यहाँ पर निकल के आते हैं। फर्स्ट वन जो एक तरफ दिखाई गई है आपको प्लांट सेल और एक तरफ दिखाया गया है आपको एनिमल सेल। ये जो कॉमन, अ, जो एरो है बीच वाले जो, अ, स्ट्रेट लाइन है ये कॉमन है इनमें, और जो नहीं है वो हम दिखाएँगे अभी। सेल वाल, जैसे सेल वाल जो है इनमें प्रेजेंट नहीं होती। सेल वाल प्रेजेंट होती है सिर्फ और सिर्फ प्लांट सेल में, यानी जो ए से डिनोटेड है। और क्लोरोप्लास्ट भी, आ, इन्हीं में प्रेजेंट होता है। मतलब ये तो अनकॉमन चीज़ें हैं जो राइट साइड लिखी गई हैं। अब जो कॉमन चीज़ें हैं वो बीच में लिखी गई हैं। सेल मेम्ब्रेन दोनों में होता है, वक्यूल्स भी दोनों में होते हैं, यानी खाली जगह छोटे बड़े हो सकते हैं। Nucleus भी दोनों में प्रेजेंट होता है और साइटोप्लाज्म भी दोनों में प्रेजेंट होता है। तो ये एक जस्ट कंपैरिजन था प्लांट सेल और एनिमल सेल का। तो बड़ी आसानी से आप ये टेबल फिलअप कर सकते हैं। जैसे डिफरेंट ऑर्गेनेलिज का नाम लिखा गया यहाँ पे, सेल मेम्ब्रेन्स बताया गया है। तो सेल मेम्ब्रेन्स प्लांट्स में भी होती हैं और एनिमल्स में भी होती हैं। सेल वाल प्रेजेंट होती है प्लांट सेल में, लेकिन एनिमल सेल में ये प्रेजेंट नहीं होती, एब्सेंट होती है। Nucleus दोनों में प्रेजेंट होता है। न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, अगर Nucleus है तो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन भी होगी। साइटोप्लाज्म ये भी दोनों में प्रेजेंट होता है। प्लास्टिड, प्लास्टिड प्लांट सेल में प्रेजेंट होता है लेकिन एनिमल सेल में प्रेजेंट नहीं होता। वक्यूल्स ये भी दोनों में प्रेजेंट होता है। तो ये टेबल हमने फिलअप की है और इस तरह से हमारा चैप्टर टेक्स्ट बुक से कंप्लीट हो जाता है। कल हम इसके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट करेंगे जो हमने इस चैप्टर में रीड किए हैं और कीवर्ड्स को समझेंगे क्या मतलब होता है इनका। Okay, all the best.